Hello friends, मैं Sampada Kulkarni आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल Tech-Talks में। ये वीडियो सीरीज आपको File Handling के बारे में बताने वाली है, जिसमें से ये वीडियो लेक्चर मैं आपके लिए प्रिपेयर कर रही हूँ to explain open and close primitive operation on files in C plus plus. So basically primitive operations क्या होते हैं, उसमें से ओपन और क्लोज ऑपरेशन अगर हमें परफॉर्म करने हैं तो उसके लिए हमें क्या करना है, ये सारी चीज़ें मैं इस वीडियो सेशन में आपको बताने वाली हूँ। सबसे पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगी, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, साथ में बेल रिंगिंग रखिए क्योंकि रिंगिंग बेल आपको नए वीडियोस के नोटिफिकेशन देता रहेगा। तो चलो देखते हैं कि प्रिमिटिव ऑपरेशन क्या होते हैं और कौन कौन से होते हैं। तो सबसे पहले प्रिमिटिव operations वो होते हैं जो हमें फाइल हैंडल करने के लिए मदद करते हैं। तो सबसे पहले हमें फाइल ओपन करनी होती है। अगर फाइल एग्जिस्ट है तो हम ओपन कर सकते हैं, फाइल एग्जिस्ट नहीं है तो हमें फाइल क्रिएट करनी है। वो करने के बाद हम उस फाइल का यूज करेंगे। अभी यूज करते टाइम हमें फाइल हम रीड भी कर सकते हैं, हम राइट भी कर सकते हैं। उसके बाद हमें फाइल क्लोज भी करनी है। तो ये सारे हो गए आपके प्रिमिटिव operations जो कि हम फाइल पे ऑपरेट करने वाले हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, फाइल ओपन करेंगे और क्रिएट करेंगे अगर एग्जिस्ट नहीं है तो। उसके बाद हम उसका यूज करेंगे रीडिंग पर्पस के लिए और राइटिंग पर्पस के लिए, और हमारा पर्पस फुलफिल होने के बाद हम फाइल को क्लोज कर देंगे। तो ये सारे हो गए प्रिमिटिव operations. अभी ये करते टाइम हमें एक चीज ध्यान में रखनी है, जो कि हमें हमेशा आईओ स्ट्रीम और एफ स्ट्रीम नाम के जो हेडर फाइल्स होती है वो हमें इंक्लूड करनी है हमारी सोर्स फाइल में। सी प्लस प्लस का जो हमारा प्रोग्राम होगा उसमें हमें ये फाइल इंक्लूड करनी है, क्योंकि ये फाइल अगर इंक्लूड नहीं हम करते हैं तो ये सारे ऑपरेशंस हम परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। अभी आगे जाके हम देखते हैं अगला वाला बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है फाइल पॉइंटर, क्योंकि विदाउट फाइल पॉइंटर हम कोई भी प्रिमिटिव ऑपरेशन परफॉर्म नहीं कर सकते हैं। तो फाइल पॉइंटर क्या होता है? जब कभी हम कोई भी फाइल कौन से भी ऑपरेशन के लिए, पर्पज के लिए ओपन कर रहे हैं तो उसमें हमें उसके साथ साथ एक फाइल पॉइंटर भी हमें मेंटेन करना पड़ता है, जो फाइल पॉइंटर हमें मदद करता है एड्रेस स्टोर करने के लिए, जिसमें हम current position of the cursor हम देख सकते हैं। तो जिसमें हम current position of the cursor हमें जैसे ही पता चलता है तो ये इजी हो जाता है कि हम रीड और राइट कहाँ से करने वाले हैं और कैसे करने वाले हैं। तो ये उस सारी चीज़ों का ट्रैक रखता है, इसलिए हमारे साथ फाइल पॉइंटर होना बहुत ज़रूरी है।
अभी आपको ये चीज़ भी एक ध्यान में रखनी है, क्योंकि अगर हम फाइल पॉइंटर यूज करते हैं कौन से भी ऑपरेशन के लिए तो उसे हमें इंक्रीमेंट नहीं करना है, वो ऑटोमेटिकली इंक्रीमेंट हो जाता है, ऑटोमेटिकली नेक्स्ट पोजीशन पे वो मूव होता है। हमें प्रोग्रामर को इस चीज़ को ध्यान में रखने की ज़रूरत नहीं है कि हमें एक्सप्लिसिटली उसको इंक्रीमेंट करना है, वो ऑटोमेटिकली इंक्रीमेंट हो जाता है। तो चलो अभी हम स्टार्ट करते हैं कि Open file हम कैसे कर सकते हैं और अगर हमें फाइल एग्जिस्ट नहीं है तो हम क्रिएट कैसे कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें चीज़ों के लिए आपको ओपनिंग मोड्स पता होने ज़रूरी है। तो ओपनिंग मोड्स के लिए मैं यहाँ पे राइट अप कॉर्नर पे एक लिंक आपको प्रोवाइड कर रही हूँ, जो कि मेरा इसका पहला वाला वीडियो है जिसमें मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है कि ओपनिंग मोड्स File Handling में क्या क्या होते हैं इन सी प्लस प्लस। तो अगर आपको ये पता नहीं है तो प्लीज़ वो वाला वीडियो देख के इस वाले वीडियो को कंटिन्यू कीजिए। तो अभी हम देखते हैं Open file क्या होती है। अगर हमें फाइल ओपन करनी है तो सबसे पहले हमें पर्पस डिफाइन करना है कि कौन से पर्पस के लिए हमें फाइल ओपन करनी है। तो पर्पस दो हो सकते हैं, आइदर हमें रीडिंग के लिए फाइल ओपन करनी है या राइटिंग के लिए फाइल ओपन करनी है। हमारा पर्पस फाइनल होने के बाद हमें स्ट्रीम सिलेक्ट करनी है कि कौन सी स्ट्रीम हमें यूज करनी है। अगर हमें रीड ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो उसके लिए हमारे पास है I F stream, जो कि है इनपुट स्ट्रीम। अभी उसके बाद हम अगर इनपुट यहाँ पे ले रहे हैं, रीड कर रहे हैं, तो उसके लिए हो गया input stream I F stream. अगर हमें राइट फंक्शन करना है तो उसके लिए हो गया ओ एफ स्ट्रीम, जो कि है आपका आउटपुट स्ट्रीम। अभी अगर मुझे दोनों ऑपरेशन एक साथ परफॉर्म करने हैं, रीडिंग और राइटिंग, तो उसके लिए हम एफ स्ट्रीम यूज करेंगे, क्योंकि एफ स्ट्रीम में हमें दोनों that is input और आउटपुट ऑपरेशन परफॉर्म करने की फैसिलिटी है। तो अभी आपका पर्पस भी फाइनल हो गया कि आपको कौन से पर्पस के लिए फाइल ओपन करना है, उसके साथ साथ हम स्ट्रीम भी सिलेक्ट कर चुके हैं। अभी यहाँ पे मैं आपको सिंटैक्स बताने वाली हूँ कि सिंटैक्स आपको कौन सा यूज करना है। तो आपको अगर रीडिंग ऑपरेशन परफॉर्म करना है और राइटिंग ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो उसके लिए हमें अकॉर्डिंगली स्ट्रीम यूज करनी पड़ेगी। उस स्ट्रीम का ऑब्जेक्ट हमारा फाइल पॉइंटर होगा और वो फाइल पॉइंटर हमें ओपन फंक्शन एक्सेस करने के लिए हेल्प करेगा। तो ओपन फंक्शन का सिंटैक्स क्या है, तो उसमें सबसे दो पैरामीटर होते हैं। सबसे पहला वाला पैरामीटर जो है वो है फाइल नेम और उसके साथ हमें लोकेशन भी देना है। दूसरा वाला पैरामीटर जो है वो ओपनिंग मोड। जैसे कि मैंने आपको बताया ओपनिंग मोड्स क्या होते हैं, उसके लिए मैंने आपको पहले ही शॉर्टकट लिंक प्रोवाइड कर दिया है।
आप वो देख लो और उसके बाद ये वाला कंटिन्यू आप कर सकते हो। तो ये हो गया आपका सिंटैक्स। अभी हम एग्जाम्पल देखते हैं कि अगर हमें फाइल राइट मोड में ओपन करनी है और फाइल क्रिएट करनी है तो हम कैसे कर सकते हैं। तो ये हो गया उसका सिंटैक्स। अभी हमें राइट मोड में करना है, इसके लिए हमें ओ एफ स्ट्रीम यूज करेंगे क्योंकि वो आउटपुट हमें करना है, राइट करना है। तो ये हो गया उसका फाइल पॉइंटर और हम उसे ऑब्जेक्ट भी बोलते हैं। इस क्लास का ओ एफ स्ट्रीम का ऑब्जेक्ट है आउट फाइल। अभी ये आउट फाइल से हम एक्सेस कर सकते हैं ओपन फंक्शन, जो कि ओपन फंक्शन आपका मेंबर फंक्शन है ओ एफ स्ट्रीम क्लास का, जिसपे आपने फर्स्ट पैरामीटर पास कर लिया as a file name with extension और सेकंड पैरामीटर आपने पास कर लिया ओपनिंग मोड, जो कि है आउट, जो क्योंकि हमें फाइल राइट मोड में ओपन करनी है। अभी मान लो कि आपको दोनों ऑपरेशन एक साथ परफॉर्म करने हैं तो हम क्या कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हमें रीडिंग और राइटिंग दोनों ऑपरेशन एक साथ परफॉर्म करने हैं तो हमें क्या करना है, हम ऑरिंग यूज करके ये दोनों ऑपरेशन एक साथ परफॉर्म कर सकते हैं। अभी दोनों रीडिंग और राइटिंग करना है, इसलिए मैंने जो स्ट्रीम यूज की है वो है एफ स्ट्रीम, क्योंकि एफ स्ट्रीम जो रिस्पॉन्सिबल है दोनों ऑपरेशन के लिए, इनपुट भी आउटपुट भी, इसलिए मैंने एफ स्ट्रीम यूज किया। ये उसका हो गया file pointer. File pointer use करके मैंने ओपन फंक्शन कॉल किया, जिसमें मेरा फर्स्ट पैरामीटर है फाइल नेम, दूसरा पैरामीटर है ओपनिंग मोड, जिसमें मेरा पहला ओपनिंग मोड है out mode, क्योंकि ये फाइल क्रिएट करेगा, और ये in mode जो कि फाइल सेम फाइल वो रीड भी करेगा। तो इसीलिए हमें अगर more than one opening mode use करने हैं तो उसके लिए हम और ऑपरेटर यूज करेंगे। ये हो गया आपका ओपनिंग फाइल। अभी अगला वाला प्रिमिटिव ऑपरेशन है आपका close file, वो हम देखते हैं कि हमें कैसे करना है। तो अभी क्लोज करने के लिए जो हमने फाइल ओपन करने के लिए जो मेमोरी अलोकेट की थी उसे हमें रिलीज करना है। वो ऑटोमेटिकली भी होता है, पर बेस्ट प्रैक्टिस ये है कि हम एक्सप्लिसिटली प्रोग्रामर एक्सप्लिसिटली फाइल को क्लोज करें। जैसे हमारा प्रोग्राम टर्मिनेट हो रहा है उससे पहले, नहीं तो हमारा काम होने के बाद हम हमारा जो ओपन किया हुआ फाइल है वो क्लोज कर लेंगे। तो उसका सिंटैक्स हम यहाँ पे देखते हैं। क्लोज फंक्शन भी जो है वो F stream, I F stream, O F stream class का ही मेंबर फंक्शन है, तो उसी क्लास का ऑब्जेक्ट हमें वो फंक्शन एक्सेस करने के लिए यूज करना होगा। तो यहाँ पे हम एग्जाम्पल देखते हैं। ये तो उसका हो गया सिंटैक्स, और एग्जाम्पल ऐसे है कि जो हमने आउटपुट के लिए मतलब राइटिंग के लिए जो फाइल ओपन की थी वही हम यहाँ पे क्लोज कर रहे हैं।
तो अभी ये जो ऑब्जेक्ट है, ये जो फाइल पॉइंटर है वो ओ एफ स्ट्रीम का फाइल पॉइंटर है और वही फाइल पॉइंटर हम क्लोज फंक्शन कॉल करने के लिए यूज करेंगे। तो ये हो गया हमारा क्लोज फंक्शन कॉल, जो कि हमारी फाइल क्लोज कर देगा। कौन सी फाइल क्लोज करेगा? जिसके साथ ये आउट फाइल वेरिएबल के साथ जिस जो फाइल हमने ओपन की थी वो फाइल को ये क्लोज फंक्शन को क्लोज कर देगा। तो फ्रेंड्स, मैं आपको ये सारी चीजें बता के I hope आपको सारी चीजें समझ में आ रही हैं। Thank you, आपने मेरा वीडियो देखा और सुना। कमेंट देना ना भूलिए। यहाँ पे मैं इसके साथ साथ सब्सक्रिप्शन लिंक भी प्रोवाइड कर रही हूँ, अगर सब्सक्राइब आपने नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। उसके साथ साथ मैं यहाँ पे इस वीडियो सीरीज का अगले वाले वीडियो का शॉर्टकट लिंक यहाँ पे मैं प्रोवाइड कर रही हूँ, तो मेरे चैनल के साथ ट्यून रहिए। उसके साथ साथ मैं यहाँ पे यही वीडियो सीरीज का प्लेलिस्ट का भी शॉर्टकट लिंक आपको प्रोवाइड कर रही हूँ। तो thank you friends, stay tune with Tech Talks. Thank you.